सकते हैं। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन था पार्ट बी का, वो था हमारे पास let T R square to R square, यानी आर क्रॉस आर से आर क्रॉस आर में एक linear operators defined by T X Y बराबर X zero, then the matrix of T relative to the order basis B zero one one zero is. तो ये हमें निकालना है, तो इसको सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए सिंपली टी जीरो वन क्या हो सकता है, टी जीरो वन है एक्स की जगह जीरो और वाई की जगह वन, तो ये हो गया हमारे पास। यहाँ पे एक्स की जगह जीरो था तो जीरो आएगा और वाई की जगह सिंपली वन जीरो पे स्टैंड्स कर रहा था तो ये जीरो आएगा, जीरो जीरो। उसके बाद टी वन जीरो देखते हैं तो टी वन जीरो हो जाएगा हमारे पास, एक्स के वन पुट किया तो वन यहाँ पे भी वन आ जाएगा तो ये वन हो जाएगा, जीरो की जगह जीरो, यानी वाई यहाँ पर है वहाँ जीरो आ जाएगा तो जीरो हो गया, ये ये आ गया जीरो जीरो वन जीरो। अब इनको हमें ट्रांसपोजिशन की फॉर्म में लिख देना है, जीरो जीरो को लिख देना है जीरो जीरो और वन जीरो को लिख देना है वन जीरो, और ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से ऑप्शन थर्ड जो है ये इसका करेक्ट आंसर है।